नमस्कार, मैं हूँ पल्लवी सिंह और आप देख रहे हैं Aaryaa News. बुलेटिन की शुरुआत करेंगे एक बड़ी खबर के साथ, जो आपको बता दें कि गोंडा से ये खबर सामने आई है, जहाँ पर एक डीएम के आवास में तेंदुआ घुस गया है। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं, डीएम के आवास में तेंदुआ घुस गया और इसके बाद वन विभाग दफ्तर से सटे इलाके में ये तेंदुआ था, जहाँ से वो डीएम के आवास में घुस गया है। इलाके के लोगों ने कुत्तों के भौंकने से हुआ उन्हें शक। आठ घंटे की तीन शिफ्ट में लगी वन कर्मियों की ड्यूटी, पूरी रात बंगले के चारों ओर चलती रही कॉम्बिंग। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं, डीएम आवास में तेंदुआ घुसने से दहशत का माहौल। वन विभाग की टीम मौके पर मौजूद, आठ शिफ्टों में टीम मौजूद है और इसी के साथ ही तेंदुए को तलाशने की कोशिश की जा रही है। वन विभाग दफ्तर से सटे हुए इलाके में तेंदुआ घुसने का यह मामला सामने आया है। गोंडा से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहाँ पर इलाकाई लोगों ने कुत्तों के भौंकने की वजह से उन्हें शक हुआ और तब वहाँ पर एक तेंदुए को घूमते हुए देखा गया। डीएम आवास में ये तेंदुआ घुसा, जहाँ आठ घंटे की तीन शिफ्ट्स लगाई गई और इस दौरान वन विभाग मुस्तैदी के साथ तेंदुए की तलाश कर रहा है। और इसी बीच रुक करेंगे अगली बड़ी खबर की ओर, जो आपको बता दें कि बुजुर्ग से 9 लाख रुपए की टप्पेबाजी का मामला सामने आया है। मैनपुरी शहर के संता बसंता चौराहे की घटना, जहाँ पर एक बुजुर्ग से 9 लाख रुपए की टप्पेबाजी की गई, 9 लाख रुपए ठग लिए गए। सोशल मीडिया पर इस पूरी वारदात का वीडियो वायरल हो चुका है। बुजुर्ग का 9 लाख रुपए से भरा बैग उड़ा लिया गया। शातिर टप्पेबाज रुपयों से भरा बैग लेकर मौके से फरार हो गए हैं। पूरी घटना सीसीटीवी कैमरा में कैद हुई। मैनपुरी शहर के संता बसंता चौराहे की घटना बताई जा रही है। और इसी के साथ ही बढ़ेंगे अगली बड़ी खबर की ओर, जहाँ पर एक कलयुगी चौचेरी चाची ने मासूम की हत्या कर दी है। अपने ही घर के आँगन में गला दबाकर निर्मम हत्या कर दी गई और हत्या के बाद बच्चे के शव को आँगन में ही गड्ढे में दफना दिया गया। हत्यारोपी चाची को पुलिस ने मौके से गिरफ्तार किया। देवा कोतवाली क्षेत्र के चीफार गाँव की ये पूरी घटना बताई जा रही है। और देश में लगातार 80 दिनों से कोरोना के नए मरीजों का आंकड़ा पचास हजार से कम है। बुधवार सुबह स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी किए गए ताजा आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में सत्ताईस छिहत्तर नए कोरोना मामले सामने आए। वहीं पिछले 24 घंटे में दो सौ चौरासी कोरोना संक्रमितों की जान चली गई। ऐसे में अड़तीस हजार बारह लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं, यानी करीब 11,120 एक्टिव केस कम हो गए। केरल में मंगलवार को कोरोना वायरस संक्रमण के 15,876 नए मामले सामने आने के बाद संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर के चौवालीस लाख छह हजार तीन सौ पैंसठ हो गई। राज्य में सितंबर के पहले हफ्ते में ही इस दौरान रोजाना संक्रमण के लगभग तीस हजार या उससे अधिक मामले सामने आने लगे और इस दौरान इसके बाद संक्रमण में काफी कमी आई है। बताते चले कि बीते 24 घंटे में एक सौ उनतीस रोगियों की मौत हुई है, जिसके बाद अब मृतकों की कुल संख्या बढ़कर बाईस हजार सात सौ उनासी हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि 14 सितंबर तक देश भर में पिचहत्तर करोड़ नवासी लाख बारह हजार कोरोना वैक्सीन के डोज दिए जा चुके हैं। बीते दिन करीब इकसठ दशमलव एक पांच लाख टीके भी लगाए गए। तो वहीं भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद की ओर से अब तक चौवन दशमलव छह शून्य करोड़ कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। बता दें कि बीते दिन करीब सोलह लाख दस हजार कोरोना सैंपल टेस्ट किए गए और देश में कोरोना से मृत्यु दर एक दशमलव तीन तीन फीसदी है, जबकि रिकवरी रेट सत्तानवे दशमलव छह दो फीसदी बनी रही और एक्टिव केस की संख्या एक सौ नौ फीसदी है। और अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी कई राज्यों में नेतृत्व परिवर्तन का मामला कर रही है और इस दौरान हिमाचल में भी अगले साल होने वाले चुनाव को देखते हुए सीएम जयराम ठाकुर दिल्ली दौरे पर आए हैं। उनके इस दौरे ने भी नेतृत्व परिवर्तन की खबर का खबर की जो हवा है उसको जोर दिया है और मंगलवार को दिन भर जो सियासी सवाल जोर पकड़ रहा था उसे देर शाम तक खुद सीएम जयराम ठाकुर ने विराम देने की कोशिश की और उन्होंने इस दौरे को तो पहले से ही तय बताया, लेकिन बदलाव का जवाब सीधे सीधे नहीं दिया गया। दरअसल हिमाचल प्रदेश में सीएम बदलने की खबरों ने तब जोर पकड़ा जब महज हफ्ते भर में जयराम ठाकुर कल दूसरी बार दिल्ली पहुंचे। वैसे भी बीजेपी शासित राज्यों में इन दिनों ज्यादा उलटफेर हो रहा है। छह महीने में बीजेपी ने उत्तराखंड, कर्नाटक और गुजरात में चार सीएम बदले हैं। विजय रूपाणी की जगह तेरह सितंबर को भूपेंद्र पटेल ने गुजरात के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। जुलाई में बीएस येदियुरप्पा को हटाकर बीएस बोम्मई को कर्नाटक का मुख्यमंत्री बनाया गया। उत्तराखंड में तो मार्च में त्रिवेंद्र सिंह रावत को हटाकर तीरथ सिंह रावत को मुख्यमंत्री बनाया गया था और चार महीने बाद ही तीरथ सिंह रावत को हटाकर पुष्कर सिंह धामी को मुख्यमंत्री बनाया गया। दरअसल हिमाचल प्रदेश में अगले साल के आखिर में चुनाव होना है, जिसको लेकर अब ये बड़े नेतृत्व फेरबदल की खबर जोर पकड़ चुकी है।
और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने गिरफ्तार किए गए छह में से चार कथित आतंकियों को रात में कोर्ट में पेश किया। कोर्ट में पेशी के बाद सुनवाई करते हुए सभी चारों को 14 दिनों के लिए पुलिस रिमांड में भेज दिया गया। तो वहीं दिल्ली पुलिस की टीम दो अन्य की आज दोपहर में कोर्ट में पेशी करेगी। बता दें कि दिल्ली पुलिस ने कथित तौर पर छह आतंकवादियों को गिरफ्तार किया है और पुलिस का दावा है कि इनमें से दो आतंकियों ने पाकिस्तान में ट्रेनिंग ली थी। पुलिस को मिली गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए इन सभी को गिरफ्तार कर लिया गया था और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने किसी की सूचना दी थी कि पाकिस्तान समर्थित आतंकवादी ग्रुप के कुछ आतंकी दिल्ली और आसपास के इलाकों में ब्लास्ट करना चाहते हैं और इनका निशाना भीड़भाड़ वाली जगह है। जानकारी मिलते ही पुलिस की टीम सक्रिय हो गई और दिल्ली से दो आतंकवादियों को गिरफ्तार कर लिया गया। इसके अलावा चार अन्य को उत्तर प्रदेश और राजस्थान से गिरफ्तार किया गया और स्पेशल सीपी नीरज ठाकुर ने बताया कि आतंकवाद के खिलाफ मुहिम के चलते दिल्ली पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। उन्होंने कहा कि मल्टी स्टेट ऑपरेशन में हमने छह लोगों को गिरफ्तार किया है। बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहां उत्तराखंड में पहली बार अब दुधारू पशुओं में लपी स्किन डिजीज यानी एलएसडी वायरस का मामला सामने आया है और इससे पहले गाय भैंसों में ये बीमारी भारत में साल 2012 में पश्चिम बंगाल और महाराष्ट्र में देखने को मिली थी। काशीपुर ब्लॉक के एक फार्म में तेरह गाय भैंसों में लक्षण मिलने पर सैंपल की जांच के लिए भेजे गए, जिनमें चार गायों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। जिले के पशुपालकों को अलर्ट कर दिया गया है। साथ ही पशुपालन विभाग के अनुसार अब पशुओं में वायरस आने पर उनके शरीर में जगह-जगह गांठें बन जाती हैं। बताते चलें कि पशुओं को तेज बुखार भी हो जाता है और इसके चलते पशु चारा खाना छोड़ देते हैं। ये वायरस पशुओं में मक्खी, मच्छर, पशु से पशु का संपर्क और पशुलार आदि जैसी चीजों से फैलता है और ये वायरस पशुओं की वायरल बीमारी है जो मनुष्य में नहीं फैलती। इसके साथ ही इस वायरस से पशु मृत्यु दर बहुत कम है, लेकिन पशुओं में दूध उत्पादन कम हो जाता है। काशीपुर ब्लॉक के एक फार्म में करीब तेरह गाय भैंसों में ये लक्षण पाए जाने पर उनके सैंपल जांच के लिए बरेली में आईवीआरआई भेज दिए गए थे और ऐसे में मंगलवार को उनकी रिपोर्ट आई, जिसमें चार गायों की रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है। और अफगानिस्तान में तालिबान के कब्जे के बाद लोगों पर अत्याचार की घटनाएं बढ़ गई हैं। ताजा जानकारी के मुताबिक वहां पर अब एक अफगान मूल के भारतीय नागरिक को अगवा कर लिया गया है। इंडियन वर्ल्ड फोरम के अध्यक्ष पुनीत सिंह ने ये जानकारी साझा करते हुए बताया कि शख्स को बंदूक की नोक पर किडनैप किया गया है। पुनीत ने आगे बताया कि उनको इस बात की जानकारी मिली कि एक सिख समुदाय के शख्स का काबुल में अपहरण हुआ है। उनका नाम बंसारी लाल अरंदेही बताया जा रहा है, जिनकी उम्र करीब 50 साल है।
पुनीत ने आगे बताया कि उनका मंगलवार सुबह को करीब आठ बजे दुकान के पास से ही अपहरण किया गया। जानकारी के मुताबिक बंसारी को वहां दवा उत्पादन का काम करते हैं वो, और बंसारी के साथ ही उनके स्टाफ को भी किडनैप किया गया था, लेकिन स्टाफ किसी तरह से किडनैपर के चंगुल से भाग आया और उनको किडनैपर्स ने बुरी तरह पीटा। गुजरात के नए मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल आज अपने कैबिनेट का विस्तार कर सकते हैं। माना यह जा रहा है कि आज भूपेंद्र पटेल अपने मंत्रिमंडल में 10 मंत्रियों को शामिल करेंगे। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक कई पुराने और दिग्गज मंत्रियों का पता कट सकता है और माना यह जा रहा है कि भूपेंद्र पटेल के मंत्रिमंडल में कुछ नए चेहरों को जगह मिल सकती है। पार्टी की ओर से सभी समुदायों को ध्यान में रखकर उनका उचित प्रतिनिधित्व देने की कोशिश की जा रही है। हालांकि अभी तक ये साफ नहीं हो पाया है कि नए मंत्रिमंडल में किसे जगह मिलेगी और किसका पत्ता कटेगा। नए मंत्रिमंडल में नितिन पटेल को शामिल किया जाएगा या नहीं, अभी ये भी साफ नहीं हो पाया है। पार्टी गुजरात में आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए किसी भी तरह का खतरा नहीं उठाना चाहती और माना यह जा रहा है कि खुद को मंत्री पद के काबिल मानने के वाले नेताओं ने प्रदेश अध्यक्ष सी आर पटेल को मिलकर अपना दावा मजबूत करने की कोशिश की है। सूत्रों ने बताया कि ऐसे कई दावेदार हैं जो कि प्रदेश अध्यक्ष से मिले और अपना दावा पेश किया। साथ ही आपको यह भी बता दें कि विजय रूपाणी के इस्तीफे के बाद अब भूपेंद्र पटेल ने सोमवार को गुजरात के नए मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली थी। इस दौरान किसी भी मंत्री का शपथ ग्रहण नहीं हुआ था। हालांकि वहां मंत्री पद किसे दिया जाएगा और किससे किसका पत्ता कटेगा, इस सवाल को लेकर प्रदेश प्रवक्ता ने कहा है कि मंत्रियों के नाम सोच विचार किए जा रहे हैं।